मैंने बहुत सारी रिपोर्टिंग इस पर की है तीन तलाग पर मुस्लिम महिलाओं का ऐसा दर्थ देखकर सामने आया है कि हम लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आप जैसे इतने इंटेलिजेंट लोग भी इस समुदाए का प्रतने दित्व करते हैं और आप लोग इसक महिलाओं को छोड़ दिया जाता है चाए में चीनी कम पड़ गई या कुछ और हो गया तो छोड़ दिया जाता है तीन तलाग के बाद ऐसे महिला भी है जो करवा चौट का रोजा भी रखती है कि मुझे डिल्ली में आकर अपने हस्बंड के साथ रहना है उनकी फिकर क्यों के डिजर्शन का इदाफा होगा हम कह रहें कि इसलाम में कॉंट्राक है ना आप कंडिशन लगाईए जो हमारे तलेंगाना में है कि कोई मुस्लिम मर्द अगर अपनी वाइफ को एक ही वक में टिपल तलाग देता है तो जो महर का माउंट है मिसाल तौरपा गर वो पचास क्यों है तीन करोड मुस्लिम महिलाओं ने लिख कर दिया है कि हम इस बिल को रिजेक्ट करते हैं साड़े आट करोड मुस्लिम महिलाएं हैं देश में वही तो कह रहा हूं लिख कर विच साइन करके दिया है प्राइम मिनिस्टर आफिस को उनका नाम पता एड्रेस लगाई है लेकिन एक चीज़ बताई हो एसी साब अगर मान लिजे पुरुष जिस भी वज़े से चाहें उसका खुद का मन करे या दूसरी तीसरी चौथी वज़े हो अगर तीन तलाग कहकर अपने पत्ने को छोड़ देता है और उसके पास बच्चे हैं वो कहां जाएगी Domestic Violence Act 498 AIPC 125 CRPC ये तीनों एक्ट हैं निका नामे में इस कंडिशन को लिखाएए कि हमारा अगर खुदाना खास्ता का शादी तूटी है तो ट्रिपल तलाग से नहीं होगा और अगर कोई करेगा तो महर का पांच दुगना मांट देना पड़ेगा आप ट्रिपल तलाग को गलत भी मानते हैं विल्कुल आप मोदी सरकार के समर्थन में भी खड़े नहीं है उसको गुना मानता हो गुना मानते हैं तो फिर सरकार का समर्थन करना चाहिए आपको देखिए रेमीडी इस वर्स दन डिजीस मैं फिर आप से कहूंगी मोदी जी कराये हैं इस बज़र से आपको दिक्कत है मैडम आप को इतनी मोदी से महबत नहीं है मैं तो सवाल पूछ रही हूं और इकना मोदी से आप लोगों को छोड़िये ना इंसान है मैं भी इंसान हूं आज ने कल सब जाएंगे कोई ठिकने वाला नहीं है जब हिंदुस्तान के बबड़े महलों के महले खंडर पड़ चुके हैं रहनेवाले नहीं नहीं रहे तो ना मोडी रहेगा ना सत्रय नहीं जांद को और नहीं प्रिशर है हमों को तो कोई प्रिशर नहीं झाल झाल